तोक जिले में खनिज विभाग के अधिकारियों की अंदेखी और लापरवाही से आम जनता परिशान और दैशत में जीने को मजबूर है हद तो ये हो गई है कि मालपुरा पचेवर तोड़ा राय सिंग सहीत जिले भर में खनन माफिया लीज की याड में ग्रे नाइट सहीत बहुमूली खनीजों का दोहन कर सरकार को चपत लाखों के राज्यस्ट के लगा रहे हैं इतना ही नहीं बिना रवन्ना के चेजा पत्थर का भी धनले से अवैद परिवहन हो रहा है अवैद ब्लास्टिंग से जहां मकानों में दरारे आने की शुकायते भी हैं लेकिन खनन बिभाग आँख मूंदे बैठा है ऐसे में माफिया और अधिकारियों की ये मिली भगत स इस्थानिया लोगों पर भारी ना पड़ जाए इसी पर ये रिपोर्ट आपको दिखाते हैं कारवाई करने की कोशिश भी की हो है हद तो ये हो जाती है कि इन अफसरों के उपर बेटे वे आला कमान के अफसर भी चुपी साधे हुए आखे बंद करके निरिक्षन की भाइलों को आगे बढ़ाते रहते हैं जरा ये टौक से हमारी खास रिपोर्ट देखिए टौक के मालपुरा उपखण में पचेवर के आसपास के क्षेत्र में संचाले ग्रेनाइट की खदानों में संचालक खुलेयां नियमों की धजिया उड़ा रहे हैं खरिश विभाग के नुमाइंदों की मिली भगग और उपखण प्रशासन की नाकामे के चलते संचालक अवैद रूप से चेजा पत्थर बेच कर हर दिन लाखों रुपई की चांदी कूट रहे हैं जिससे सरकार को रोजाना लाखों की राजस्व की चपत लग रही है लेकिन खानन विभाग के अधिकारियों और कर्मचारियों के कालों पर जू तक नहीं रही है आपको बता दे कि मालपुरा उफखन के पचेवर ख्षेत में एक दरजन खदानों से ग्रेनाइट पत्थर निकाला जाता है जिसमें खदान माले के पास चेजा पत्थर की भी लीज है लेकिन खदान माले के चेजा पत्थर का रवन्ना नहीं दे रहा तो वहीं कई खदान माले ग्रेनाइट की लीज की आड़ में चेजा पत्थर भी धड़ लेस्ते बेच रहे है रिस्थानी ग्राबनों की माने तो खदानों में देर रात को ही ट्रेक्चर चॉलियों की कतार लग जाती है पत्थर की एक ट्रॉली भरने के लिए खदान संचालक के नुमाइन दे 1500 रुपए तक की वसूली कर रहे है यहां से प्रती दिन करीब 200 ट्रेक्चर ट्रॉली से ज़्यादा चीजा पत्थर भर कर जाते है यानि की रोजाना करीब 3 लाख रुपए की अवैद वसूली की जा रहे है लेकिन इन में से एक भी पैसा सरकार के खाते में नहीं जा रहा है जिससे की सरकार को लाखों की राजस्व का चूना लग रहा है तो भाही खानेज विभाग इस मामने में मौन साधे हुए है और इसके चलते ख़दान मालिकों के वरे न्यारे हो रहे है और इन तिन मंसों के दमेडे से मेरा मकान पूरा टूड़ चका है उपर से चट भी टूड़ गई और नीचे से भी पूरा मकान बखर चुका है अब इसका आमारे पास कोई गेला नहीं है तेसिलदार्डीय है ते प्रण हमारी कोई शुनाएं नहीं कि खास बात ये है कि ख़दान मालिकों ने चेजा पत्थर की अनुमती नहीं ले रखी है जिसके चलते चेजा पत्थर का रवना भी नहीं दे रहे है तो वहीं सडकों पर सुबह होने के साथ ही दरजनों ट्रेक्टर टॉली चेजा पत्थर से भर कर यहां से गुजरते हैं लेकिन खनेज विभाग की टीमों ने कभी जाज करने की जहमत तक नहीं उठाई हैं और इसके चलते चेजा पत्थर से भरे ट्रेक्टर टॉली सडपट सडकों पर दौरते नजर आते हैं शेत्र के पचेवर सूरसागर आवडा अजीतपुरा हनूतिया और गणवर समेथ आने गावों में ग्रिनाइट की खदाने संचौलित हैं और इन खदारों से निकलने वाले ओवरलोड वहनों के चलते गावों की सडके श्रतिग्रस्थ हो रही हैं जिसे की आमजन परिशान है ऑच करने वाले श्रविकों का ना तो रजिस्ट्रेशन है और ना ही इंशुरेंस है जबकि यह जरूरी होता है तो वहीं सरकार को राजस्व का नुकसान हो रहा है वो अलग। पर्यवरन विभाग से एनोसी लेने के बाद अधिकांश हदारों पर पेड़ पौधे नहीं लगाए गये हैं। बल्कि पौधारोपन के नाम पर सिर्फ कागजी खरापूर्ती की गई हैं। तो वहीं अवैद ब्लास्टिंग से गाउं के मकारों को शती पहुच रही है। घरों में दरारे पढ़ने लगी है और उसकी वज़ा से स्थारी लोग देशत में जी रहे हैं। लेकिन प्रशासन है कि जौगने का नाम नहीं है। और शायद उसे किसी हादसे का इंतजार है। पुरुशोतम जोशी, जी मीडिया, टॉक।